हाव तो डाउनलोड फ्रीफायर इन 2023 बस मुझे जितनी इंगली साथ ही थी मैंने बोल दी अब वीडियो बनाते हिंदी में आज की इस वीडियो में हम आपको सिखाएंगे फ्रीफायर डाउनलोड करना तो तो देखो फ्रीफायर डाउनलोड करने के लिए आपके पास मुवाइल होना चाहिए क्या मतलब मुवाइल में ही वीडियो देख रहे हैं और मेरे चैनल पे रिपोर्ट मारने वाले हूँ यार ऐसा मत करना प्लीज तो हम आग्रक की मुहाली स्कीन पर अंद हम इस एपलीचन से रियल फ्रीफायर को डाउनलोड कर सकते है मैं इस एपलीचन को कैसे डाउनलोड किया हूँ और आप कैसे करोगे तो वह सम्में आपको वीडियो के end में बताओंगा अब आप वीडियो को छोड़के वीडियो के end मत भाग जाना आप हमें अपनी girlfriend न समझें जो आप किसी भी तरीके से चूदिया बना लोगे ठीक है तो first of all आपको क्या करना है simply यहाँ पर search बार में आपको search करना है free fire जैसे हम free fire को search करेंगे only free fire आपको type करना है again उसके बाद ही real free fire को कैसे download करोगे तो इन में से कौन सा वो real free fire है जो आपका जिंदगी time नहीं time भी नहीं आपका कुछ नहीं खराब करेगा ठीक है तो आप कहां से real free fire को download कर सकते हो तो यहाँ पर देखो free fire 6th anniversary यही real free fire है यहाँ पर मैं इस पर click कर देता हूँ अगेन उसके बाद यहाँ देखो नीचे आपको मिल रहा है install 385.36 MB का यह free fire game है आपको simply इस पर click कर देना होगा ठीक आओ तो मैं simply आप इस टॉल पर click करूँगा अगेन continue पर click कर दूँगा जैसे मैं continue पर click करूँगा यह application जो है free fire पर download होना start हो जाएगा जैसे यह डाउनलोड हो जाएगा तो यहाँ पर यहाँ पर यहाँ डाउनलोड नहीं हुआ है और फिर से हमें download करना पड़ेगा तो इसके लिए simply आपको क्या करना है यहाँ पर हम download कर चुके है already ठीक है तो हम उस पर click करेंगे देख सकती जैसा मेरा download पर लगा था complete download हो चुका है मैं जैसे install करना है ठीक है again हम जैसे install पर click करेंगे and उसके बाद allow from this source permission application की देनी होगी again उसके बाद यहाँ पर एक grant permission मांगेगा उसको भी आपको grant permission allowed कर देनी होगी again उसके बाद यहाँ पर आपको restart automatically one second का time लेगा and यहाँ पर यह processing चल रही है यह processing complete होने के बाद आप दूसरे बाले इंटरफेस पर फैक दिये जाओगे and आपको यहाँ से install कर लेना होगा इस application को तो देख सकते हम इस वाले इंटरफेस पर आ चुके हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हूँ कि यह application download हो चुका और install भी हो चुका है लेकिन उसके लिए आपको क्या करना है वो चीज़ आप ध्यान दीजी देख सो तो ओपन का option आ गया है लेकिन आपके VPN पहले से connect होना चाहिए VPN आप कोई भी download कर लीजी यह उपर मैं आपको दिखा हूँ कि मेरे में VPN यह दिख सकते हूँ पौबर VPN connect है ठीक है तो यहाँ पर आपको open पे click करना है ठीक है अम जैसी open पे click करेंगे यहां रहे कि आपको VPN को connect करके रखना है विकॉस यह अभी game band चल रहा है तो हम यहाँ पर connect करके play कर सकते हैं और बोलना है आपको अब हम आपको बताते हैं आप किस application से free fire को download कर सकते हो तो simply उसके लिए आपको Google Chrome application को open करना है और उसके बाद इसमें जो आपने new tab खोल रखे होंगे जो आपने कांड किये हैं रातों में वो आपको पहले हटा देने होंगे ठीक है तो हम यहाँ पर जाओंगा वह सर्च बार में सर्च में जाने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है APK pure ठीक है जैसे हम APK pure सर्च करूंगा तो यह पर इस तरीक सा आपको APK pure सर्च करना एंड यहाँ यहाँ पर दिसको APK pure website आ चुकी है आपको simply इस पर click करना है जैसी आप इसको आपको download कर लीना होगा हम यहाप देते हैं और इसके बाद यहाँ पर आपको option मिल रहा है download app 9mb का application है तो simply हम इस पर click करेंगे तो जैसे मैं इस पर click करूँगा तो यह application download होने लगेगा तो यह पर मैं download again पर click करूँगा download again पर click करूँगा देख सो यह details का option आ रहा है I mean application download होने लगा है तो simply आपको उस click करना क्या है three dot पर click करना यहाँ पर जैसे मैं three dot डॉनोट पर कलिक करना होगा उसके बाद मेरा अपडेट करने को बोलॉखा और queste है तो आपJust इस्टॉल करें फिर आप वहाँ से Free Fire को डाउनलोड कर सकते हो